तो दोस्तो आज फरवरी की 22 तारीक है और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ओलियंडर या कनेर का जो पौधा रहता है हलाकि ये पौधा पर्मनेंट रहता है लेकिन समर फ्लारिंग रहता है गरिमी का मौसम इसको बहुत पसंद रहता है इस पौधे को फर्टलाइज क इस तरह से करना है और खास तोर पर ये जो पौधा रहता है इस पर ये दिखे इस तरह से जो एफिड्स ने अटैक किया आपको क्लियरली नजर आएगा इस तरह से देखिए एफिड्स ने ये मेरे पौधे पर अटैक किया हलाकि जो ये ऑलियंडर का पौधा इसको कहा जात कि यह जो efforts हैं यह इससे भी ज्यादा dangerous हैं और यह देखिए इस पौदे को भी नहीं छोड़ रहे हैं इस तरह से बहुत बुरी तरह से इस पौदे के ऊपर क्योंकि इस पर देखिए ऊपर की तरफ से आपको जो कलियां जो birds हैं वो बंती भी दिखाई देंगी तो इस तरह से इस पौदे के ऊपर इन्होंने जो अपना अटैक है वो करना स्टार्ट किया है पंजाब इस कहने ना की टीठ कीडे एटीठ कीडियां जो ने एदे एक ते ए ते दूसरा मिली बग दोनों बहुत टीठ कीडे ने बलकुल इस मौसम में जो है यह सभी पौदों पर अटैक कर मेरे पास इस पौदे को मैंने हार्ड प्रून किया था कुछ समय पहले और इसकी रूट प्रूनिंग भी की गई थी और इसके बाद इसकी जो यह डबल ब्रांच थी यह थी और इसको मैंने इस तरह से जो है यह टाई कर दिया था सूथली की मदद से एक थ्रेड की मदद से मैंने इसको टाइए तकि यह ब्रांच को टाइगा कि इसकी जो सोटली और पुस्ता से कुछ प्लांट लिए अ कहीं इसको आ हाई फीट का यह पौद है और इसको मैंने इस तरह से दस इंच के गमले में ग्रोग किया हुआ है इन पौदों को आप दो साल में एक बार रीपोर्ट कीजिए तो वह सफिशन्ट रहता है सबसे पहले खाद को एड किया जाएगा उसके बाद जो टीटमेंट है आपके साथ श केच्वा खाद जो रहती है केच्वा खाद की दो बड़ी मुठी तो इस तरह से केच्वा खाद को इस गमले के अंदर एड कीजिए और अच्छे से जो मिटते की गुड़ाई है वो करना बहुत इंपोर्टन रहता है तो यह रिखिए इस तरह से दो मुठी लगबग 50 से 70 गराम जो यह दो बड़ी मुठी जो केच्वा खाद है उसको हम इसके अंदर एड करेंगे ताकि पौदे को सभी तरह के जो न्यूटेंट्स हैं और स्लोर जी जो न्यूटेंट्स है वो मिलते रहें उसके बाद दूसरी जो चीज़ यहां पर मैं एड करूंगा यह सीवीड ग्रेनुल्स हैं सीवीड ग्रेनुड्स का जो वर्क रहता है यह माइक्रो न्यूटेंट्स रहते हैं और फौदे को सभी तarह के जो न्यूटेंट्स है वो धीरे धीरे प्रोवाइड करते हैं यह पौदे को एक बैलंस्ट ग्रोथ देते हैं तो इस तरह से दूसरी जो निकल कर आएगी और इसके बाद नंबर तीन जो चीज में आड़ करने वाला हूं वह इस तरह से दिखिए यह बॉल टाइप जो फाटलाइजर है इसको डी एपी बोलते हैं तो यह ग्रैनवर्ल डी एपी है डायमॉनियम फोस्पेड इसमें नाइट्रोजन और फोस्पोरस का रिसोर्स रहता है तो यह भी रूट्स को अच्छे से बढ़ावा देगी इस मौसम में इसकी जो ओवरल ग्रोथ है वो बहुत इंपोर्टन्ट है तो इसको इस तरह से जो डी एपी के कुछ दाने जो है वो गमले की मिट्टी की साइड में लगबग थोड़ी थोड़ी दू को जो है वो मिक्स कर दीजिए तो ऐसा करके हम पौधे को पानी देखकर एक दो दिन के लिए जो है वो सैमी शेड एरिया उसके बाद फुल सनलाइट में प्लेस करेंगे यह तो बात हुई फटलाइजर के बारे में अब बात आती है कि जो यह एफिट्स रहते हैं या मिली बग जैते हैं की ट्रीटमेंट की इस तरह से करनी चाहिए इसके लिए यहां पर मैंने देखिए लगबग एक लिटर के आसपास जो है वो स्प्रे बोटल के अंदर पानी लिया है इस पानी के अंदर हमें जो एड करना है वो कुछ इस तरह से हैं यहां पर मैं हिट सेल का इ आए साइपर मेंटरी रहते हैं साइपर मेंटरीं बहुत इंपोर्टेंट वर्क पले करती है इस मिली बग को या एफर्ट्स को दूर भगाने से पोडों में तो यह केमिकल रहता है अगर आप ढ़र आप केमिकल का आठ से दस जो ड्रॉप हैं वो एड़ कर दी है अगर आप इस तरह से नीम उयल का इस्तमाल कर सकते हैं इसी के साथ में यहां पर मैं थोड़ा सा जो फंगी साइड पौडर है इसको भी इसके अंदर आड़ करने वाला हूं फंगी साइड का मेंली जो रोल रहता है वो फंगस क भी कर सकते हैं इसका कोई बहुत जाया जूरत नहीं है यहां पर तो मैं थोड़ा सा लगबग एक ग्रम जो फंगी साइड है इसी के अंदर जो है वो एड़ कर दूँगा अच्छे से इन तीनों चीजों को मिक्स करने के बाद आपने सभी जगा पर जहां पर भी आपको देगा तो यह काम इस मौसम में हर तीन से पांच दिन में कीजिए आपका जो प्लांट है वो बल्कुल हैल्दी रहेगा और जैसे ऐसे प्लांट के ओपर जो बर्ड्स है उनकी फॉर्मेशन सही से होने लगे वैसे वैसे आप इस पौदे को पोटैशियम रिज जो बर्ड्निंग तेक केर